14 अक्टूबर पंद्रह तक ईसाई धर्म के अनुसार जूलियन कैलेंडर प्रभावी था, लेकिन यह चूँकि 10 महीने का होता था, इसलिए ईसाइयों को क्रिसमस मनाने में बड़ी परेशानी होती थी। यही कारण है कि 15 अक्टूबर पंद्रह को ईसाइयों ने ग्रेगेरियन कैलेंडर बनाया और उसके हिसाब से कैलेंडर वर्ष जनवरी से दिसंबर का तीन सौ पैंसठ दिन का होने लगा और यह सिर्फ़ इसलिए किया गया था ताकि क्रिसमस का दिन निर्धारित करने में परेशानी ना हो। आज पूरी दुनिया ईसाई कैलेंडर को मानने की तरफ़ बढ़ चुकी है, लेकिन भारतीय हिंदू पंचांग विश्व का सर्वश्रेष्ठ और प्रमाणिक पंचांग है। ग्रीक ने इसे पूरी दुनिया में फैलाया था और चूँकि आज वर्ष प्रतिपदा के दिन से ही उस पंचांग की गणना आरंभ होती है, आज ही के दिन विक्रमादित्य ने राज्यारोहण किया था, आज ही के दिन ब्रह्मा ने सृष्टि बनाई थी और आज ही के दिन जो दस अवतार बताए गए हैं उसमें मत्स्य अवतार हुआ था। इसलिए चैत्र मास की शुक्ल पक्ष का प्रथम दिन हमारे यहाँ वर्ष का प्रथम दिवस मनाया जाता है, जो चंद्र वर्ष के अनुसार यानी तीन सौ चौवन दिन का होता है और इससे जो दिन बचते हैं उसे हम अधिमास कहते हैं और इसे विक्रमादित्य ने शुरू किया था।